हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सीखेंगे फ्रेंच में टाइम कैसे बताएं। What time is it, अभी क्या टाइम हुआ है, इसे फ्रेंच में कहेंगे quelle heure est-il। Quelle heure est-il? Quel means what, heure means time, est-il means is it. What time is it? Quelle heure est-il? These lessons are brought to you by Elan Classes Jaipur. अब देखेंगे आप क्लॉक के अंदर ट्वेल्व ओ क्लॉक हुए हैं, तो आप टाइम बताने के लिए इले यानी इट इज का इस्तेमाल करें। इले douze heures, douze कहते हैं ट्वेल्व को। Il est, it is twelve o'clock. Il est douze heures. मेरे साथ रिपीट कर लीजिए आप। अब आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स, जैसे हम कहते हैं सवा बारह बजे हैं, तो सवा बारह को फ्रेंच में कहेंगे il est douze heures et quart, quarter past twelve, douze heures et quart, il est douze heures et quart. अब देखिए क्लॉक में आप देख पा रहे हैं हाफ पास्ट ट्वेल्व हुए हैं, यानी साढ़े बारह बजे हैं। तो इट इज के लिए il est douze heures et demie. Douze heures means twelve o'clock, et means and, demi means half, half hour. Il est douze heures et demie. अब देखिए पौने एक बज गया है। It is quarter to one. Il est une heure moins le quart. Une heure, an hour, and one o'clock that is. Moins means less, le quart इसका मतलब अभी क्वार्टर या फिफ्टीन मिनट्स लेस हैं। Moins means less. तो आप इस तरह से कहेंगे फ्रेंच में कि it is one hour but Quarter hour less. Il est une heure moins le quart. तो अब हमने देखा कि सवा बारह, बारह को कैसे बोलेंगे, सवा बारह को कैसे कहेंगे, साढ़े बारह को कैसे कहेंगे और पौने एक को कैसे कहेंगे। अच्छा, अब मिनट्स को कैसे कहेंगे? मान लीजिए एक बज के पाँच मिनट हो गए, एक बज के दस मिनट हो गए। आइए देखते हैं। एक बजे को आपने कहा il est une heure। अब एक बज के पाँच मिनट हो गए सपोज, मैंने इसमें एक बज के पाँच मिनट का फोटो नहीं डाला, आपको ही सपोज करना है, इमेजिन करना है। तो हम कहेंगे il est une heure तो कहेंगे ही il est une heure cinq, आगे फाइव लगा दीजिए, यानी it is five past one, एक बज के पाँच मिनट हुए हैं। Il est une heure cinq, cinq means five. पिछले हमारे लेसन में काउंटिंग सीखी थी हमने, नंबर्स। अगर आपको नंबर्स के बारे में सीखना हो तो पहले इस लेसन से पहले आप नंबर्स सीखें, काउंटिंग सीखें, तब आपको टाइम बताने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। मान लीजिए एक बज के दस मिनट हो गए, il est une heure, यहाँ तक तो बोलना ही है, एक बज गया भाई। Il est une heure dix, ten, dix को कहते हैं टेन, टेन को। मान लीजिए सवा एक बज गया, एक बज वन फिफ्टीन हो गए। Il est une heure et quart, हम देख चुके हैं पिछली स्लाइड्स में। मान लीजिए एक बज के बीस मिनट हो गया, il est une heure vingt, vingt means twenty, one twenty five हो गए, एक बज के पच्चीस minute. Il est une heure vingt cinq, vingt cinq means twenty five. डेढ़ बज गया, वन थर्टी हो गए। Il est une heure et demie, demi जैसे मैंने आपको बताया हाफ को कहते हैं, हाफ आवर को। अब हाफ आवर से भी बढ़ गया टाइम, वन थर्टी फाइव हो गया। या तो आप कह सकते हैं il est une heure trente-cinq, thirty five, trente-cinq, या फिर ये कह सकते हैं कि दो बजने में पच्चीस मिनट बाकी हैं, तो कहेंगे il est deux heures moins vingt-cinq, मुआ जैसे मैंने आपको कहा, मुआ का मतलब लेस होता है। दो बजने में बीस मिनट कम है, il est deux heures moins vingt। दो बजने में पंद्रह मिनट कम है, एक क्वार्टर आवर कम है। Il est deux heures moins le quart। Ten minutes ten minutes कम है। Il est deux heures moins dix। मान लीजिए दो बजने में फाइव मिनट्स ही कम रह गए, आप कहेंगे il est deux heures moins cinq। अब दो बज गए, il est deux heures। होप आपको अच्छा लगा होगा ये लेसन। इस लेसन की मदद से आप टाइम देखना सीख गए हैं। Thank you very much.